कुंडली में अगर शुक्रगर कंदोर रुक्स तो जातक को कई प्रकार की प्रैशानी का सामना करना पड़ता है शुक्रवार को कुछ उपाय करे जाए तो इससे शुक्रदेव प्रसन होते हैं आईए पंडिजे से आते हैं वह हो पाए यदि हमारी कुंडली में कोई शुब ग्रह है तो उसका हमारे उपर सकारात्म गसर होता है और कोई ग्रह अशुब इस्तिती में है तो उसका हमारी कुंडली में नकारात्म गसर होता है इसमें शुक्र जो है हमारे जीवन पर बड़ा प्रभाव डालता है हमारे रहन सहन में और हमारे खान पान से लेकर हमारे जीवन के हर अंग पर शुक्र का बड़ा प्रभाव रहता है इसलिए कुंडली में शुक्र की स्थिती हमेशा अच्छी बनी होना चाहिए हमारे जीवन में यदि शुक्र कमजोर है ऐसी अवस्था में हमें चाहिए कि हम शुक्रुवार के दिन काले वस्त्र पहनने से बचे और जितना हो सके उतना शुक्रुवार के दिन सफेद वस्त्र धारण करें जिससे हमारे जीवन में परिवर्तन आना प्रारम्ब हो जाएगा शुक्रुवार के दिन गाय को घी लगी रोटी उसमें गुर रख करके देना चाहिए सफेद गाय को जिससे की शुक्र की इस्तिती मजबूत होती है शुक्रुवार के दिन भगवान स्युजी को दूध मीठा दूध अरपन करना चाहिए जल चडाकर के पुना जल चडाना चाहिए और सफेद चंदन लगा देना चाहिए जिससे शुक्र की इस्तिती प्रबल होती है, शुक्र प्रसन्न होते हैं शुक्रवार के दिन, शुक्र की इस्तिती प्रबल करने के लिए, मजबूत करने के लिए विशेस महिलाओं का सदा सम्मान करना चाहिए माता बहने और कोई भी इस्त्रियों उसको सम्मान की द्रश्टी से देखना चाहिए शुक्रवार के दिन मादक पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए किसी भी प्रकार के नसीले पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए और शुक्रवार के दिन ओम शुक्राइनमा ओम शुक्राइनमा ओम शुक्राइनमा इस प्रकार से शुक्र के मंत्र का जाप करना चाहिए शुक्र हमारे जीवन में सुक संपत्ति एश्वरी प्रदान करते हैं लक्ष्मी प्राप्ती करवाते हैं इसके लिए हम सब को चाहिए शुक्रवार के दिन वैभव लक्ष्मी का अवरत धारण करें लक्ष्मी जी की विशेश उपास ना करें जिससे की हमारे जीवन में संपन्नता प्राप्त होती है जैसरी कृष्ण